नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज हम बात करेंगे den network के बारे में। Den network के बारे में काफ़ी सारे फ्रेंड्स का सवाल आ रहा था व्हाट्सअप में कि ये स्टॉक में हमने पहले से बाय करके रखे हुए हैं, अभी ये स्टॉक को हमें अपना पोर्टफोलियो में रखना चाहिए या तो फिर सेल कर देना चाहिए, इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पे विजिट किए चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई भी स्टॉक है तो अभी आप कौन सा लेवल पे बाइंग करना है और कौन से target तक लेके चलना चाहिए, तो वो वीडियो का वो वीडियो को यहाँ पे ज़रूर आप एक बार एनालिसिस कर सकते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो den network के बारे में। अगर den network के बारे में बात करेंगे, एक स्मॉल कैप कंपनी है, 1600 करोड़ का 700 करोड़ का मार्केट कैप है। उसी के साथ में अगर स्टॉक का पी के बारे में बात करेंगे, 9.9 का पी पे स्टॉक चल रहा है और डेट फ्री कंपनी है, सबसे बढ़िया है कंपनी, बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है। उसके बाद में अगर हम बात करेंगे इसका करंट प्राइस के बारे में, 35 करंट प्राइस पे, और स्टॉक अभी करंट प्राइस 35.6 है, लेकिन इसका बुक वैल्यू की अगर बात करेंगे 61.9, 61.9 बुक वैल्यू है। अगर प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे 74.9% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। उसके बाद में अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी करती क्या है, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे den network limited mass media and entertainment company that provide visual entertainment to its customer through cable TV and OTT entertainment and broadcast broadband service. It has curated media content from various broadcaster across the wide, wide range of, uh, genres and entertain 13 million household in the India across 13 key states and 433 cities and is the largest subscriber base among all cable player in India. सारे केबल प्लेयर में ये मार्केट लीडर है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे कंपनी के बारे में, कंपनी किसका सब्सिडरी कंपनी है, ये रिलायंस का सब्सिडरी कंपनी है, रिलायंस इंडस्ट्रीज का सब्सिडरी कंपनी है। Den network is the one largest cable network distribution in India. It was acquired by Reliance Industries in financial year 19, 74.8% stake in the company acquire किया है यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज ने। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू के बारे में, 94% का इनका जो रेवेन्यू है केबल टीवी बिजनेस से आता है। तो यहाँ पे मुझे लगता है अगर हम बात करेंगे यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में, तो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट सेल्स में 303 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। तो उसी के साथ में हम तो ये भी नहीं बोलें कि सेल्स में इतना ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला है, सेल्स जो है फ्लैट रहा है काफ़ी लास्ट 12 क्वार्टर से। उसके बाद में अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, नेट प्रॉफिट देखने को मिला है 50 करोड़ का, जो कि बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। मार्च के साथ में अगर हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे मार्च टू मार्च भी ग्रोथ देखने को मिला है। अगर हम क्वार्टरली के बारे में बात करेंगे, क्वार्टरली भी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। लास्ट चार क्वार्टर में यहाँ पे 176 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है और लास्ट चार क्वार्टर में सेल्स देखने को मिला है 1226 करोड़ का सेल्स भी देखने को मिला है। उसी के साथ में अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट जाके देखते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे रिजर्व ग्रोइंग होते जा रहा है। रिजर्व अभी दो हज़ार चार सौ छिहत्तर करोड़ का रिजर्व हो चुका है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे कंपनी का इन्वेस्टमेंट भी है नाइनटीन हंड्रेड नाइन थर्टीन करोड़ का कंपनी का इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम प्रमोटर के बारे में बात करेंगे 74.9 परसेंटेज जो कि प्रमोटर के पास में है। और प्रमोटर कौन है, अगर आप यहाँ पे आके देखेंगे तो यहाँ पे जियो प्रमोटर है। जियो मीन्स यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज यहाँ पे प्रमोटर है, ठीक है। तो उसी के साथ में जब इतना बड़ा प्रमोटर रिलायंस इंडस्ट्रीज, जब वह Stock Market का एक दिग्गज कंपनी अगर यहाँ पे प्रमोटर है तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें भी थोड़ा सा भरोसा करना चाहिए इस कंपनी के ऊपर। उसी के साथ में और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर लास्ट टू क्वार्टर में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एफ भी थोड़ा सा बाइंग करते जा रहे हैं, जो कि zero point seven six percentage यहाँ पे एफ के पास में होल्डिंग था। यहाँ पे one point zero three percentage F I के पास में भी हो चुका है, जो कि स्मॉल कैप स्टॉक है, फिर भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है। उसी के साथ में one point zero five percent यहाँ पे एक थोड़ा सा यहाँ पे पॉइंट जीरो टू परसेंट यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिला है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन का, लास्ट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे आज के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे 1.1 परसेंट का गिरावट देखने को मिला था। उसी के साथ में अगर हम देखेंगे यहाँ पे five lakh sixteen thousand quantity trading हुआ था और यहाँ पे जो डिलीवरी उठाया गया है two lakh twenty five thousand quantity delivery उठाया गया है, जो कि फोर्टी थ्री परसेंटेज का डिलीवरी है। फ्रेंड्स अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये फिफ्टी टू वीक लो के पास में चल रहा है, क्योंकि thirty three point seven rupees का फिफ्टी टू वीक का लो है। और ये कब यहाँ पे फिफ्टी टू वीक का लो टच किया है, जो कि ट्वेंटी सिक्स मई, जो कि कुछ दिन पहले यहाँ पे दस दिन पहले यहाँ पे फिफ्टी टू वीक लो के पास में यहाँ पे देखने को मिला है। फ्रेंड्स स्टॉक भी भागा हुआ नहीं है और बिल्कुल यहाँ पे एक बॉटम के पास में स्टॉक चल रहा है। उसी के साथ में अगर आप बात करेंगे यहाँ पे बुक वैल्यू के, तो यहाँ पे बुक वैल्यू यहाँ पे काफ़ी ऊपर देखने को मिल रहा है, जो कि बुक वैल्यू से नीचे स्टॉक का प्राइस ट्रेडिंग हो रहा है थर्टी फाइव पॉइंट सिक्स के पास में। एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है फ्रेंड्स। कोई कुछ बोल रहा है कि सेल करके निकल जाओ, इसमें फ्यूचर नहीं है, इसका मुझे लग नहीं रहा है कि इसमें फ्यूचर नहीं है। मैंने बाय करने के बाद में मैंने वीडियो ऑलरेडी पहले से भी पोस्ट किया था, आप जाके जरूर देख सकते हैं मेरे चैनल पे। मैंने दो बार नेट den network के बारे में बात किया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने खुद भी अपना पोजीशन बनाया हूँ, डिस्क्लेमर के लिए आपको बता रहा हूँ। और इसमें मैं फिर से भी एवरेज किया हूँ, आज के दिन में मैंने यहाँ पे एवरेज भी किया हूँ, थर्टी फाइव के रुपीज़ के पास में मैंने एवरेज किया हूँ, क्योंकि ये स्टॉक में मुझे लगता है एक बढ़िया सा पोटेंशियल है, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त तरीके से गेन देखने को मिल सकता है, जहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज प्रमोटर है, हो सकता है हमारा स्टॉक परफॉर्म नहीं कर रहा है थ्री मंथ्स में, सिक्स मंथ्स में या एट मंथ्स में, लेकिन मुझे बिल्कुल भरोसा है स्टॉक किसी भी टाइम पे यहाँ पे रॉकेट बन सकता है, अपना target जरूर अचीव कर सकता है। अगर आप पहले का चार्ट पैटर्न देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए स्टॉक कोविड के टाइम पे यहाँ पे बिल्कुल 27 के पास में आ चुका था, लेकिन 27 से लेके स्टॉक में कितना बड़ा सा एक रैली देखने को मिला है वो जरूर देखिए, ठीक है। स्टॉक गिरता तो जरूर है, लेकिन भागेगा जब उस टाइम पे उसको पकड़ना भी बड़ा मुश्किल है। यहाँ पे 27 से लेके स्टॉक में एक वन हंड्रेड रुपीज़ तक का रैली दिखाया था, जो कि three hundred thirty four percentage का रैली देखने को मिला था, ठीक है। मुझे लगता है ये स्टॉक में एक ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे भी एक आगे आने वाले टाइम पे गेन देखने को मिल सकता है। अगर सीधा सीधा ये स्टॉक में हम अगर पोजीशन बना के चलेंगे और 92 तक का अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं तो ये target बिल्कुल हमारा अचीव हो सकता है, जो कि यहाँ तक का target है। मैंने पहले से भी बताया हूँ, आप जाके ज़रूर मेरा पुराना वीडियो वॉचआउट कर सकते हैं, जो कि मैंने 90 यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली वही जो लेवल है एक रुपये का उधर इधर हो सकता है, 93 का लेवल है। तो 93 का लेवल तक अगर आप इसमें पोजीशन बना के चलते हैं, एक ज़बरदस्त तरीके से गेन है। देखिए कितना परसेंटेज आपको गेन देखने को मिल सक, मिल सकता है देखिए। और यहाँ पे जो बाइंग हुआ है ना, तो आपको क्या लगता है स्टॉक और नीचे जाएगा? मुझे लगता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मुझे लगता है एक बिल्कुल एक बॉटम के पास में चल चुका है, ठीक है, चल रहा है। तो पहला target आपको इसमें अगर पोजीशन बनाना है तो आपको इस लेवल तक पोजीशन बनाना है, जो कि दो बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया है, 64 का लेवल है। और उसी के साथ में अगर आप 64 का लेवल में बता रहा हूँ, देखिए बुक वैल्यू यहाँ पे 62 के पास में चल रहा है, तो मतलब आप बुक वैल्यू तक लेके चल सकते हैं। तो सीधा सीधा अगर बुक वैल्यू तक लेके चलते हैं तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का गेन आपको देखने को मिलता है, यहाँ पे सीधा सीधा एक एटी परसेंटेज का गेन आपको देखने को मिल सकता है। और ये target मुझे लगता है एक साल में आपका बिल्कुल अचीव हो सकता है, ठीक है। ये जो target है आपको एक साल में बिल्कुल अचीव हो सकता है, क्योंकि जिस हिसाब से यहाँ पे एफ आई भी अपना स्टेक इंक्रीज कर रहे हैं, उसी के साथ में बहुत बड़ा ग्रुप रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अपना इस हिसाब से ले लिया है, तो यहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से रैली आ सकता है। उसके बाद में जो सेकंड target है फ्रेंड्स, अगर सेकंड target के लिए आप ये स्टॉक में बने रहना चाहते हैं, बिल्कुल सीधा सीधा यहाँ तक बने रह सकते हैं, जो कि 93 तक, अगर 93 तक आप इस स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में रखते हैं, 160 परसेंट गेन आपको देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स देखिए, अगर 160 परसेंट का गेन है, गेन भी बहुत बढ़िया ज़बरदस्त गेन है, लेकिन हो सकता है इसके लिए आपको टाइम मिलेगा, इमीडिएटली ये target अचीव नहीं होगा। आपको हो सकता है एक साल लग सकता है, हो सकता है दो साल भी लग सकता है, क्योंकि एक ज़बरदस्त तरीके से गेन है। अगर ऐसा स्टॉक आपको, आपको अगर दो साल भी लग जाए ना, अगर तीन साल भी लग जाए, अगर 160 परसेंट का गेन होता है तो एक लाख रुपए हमारा दो लाख साठ हज़ार रुपये बन सकता है, ठीक है। लेकिन कोई भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, इतना बड़ा एक्सपोजर मत रखिए किसी भी स्टॉक में, जैसे ही मैंने लाखों रुपए की बात किया, ऐसा नहीं। तो आप ये स्टॉक में दस हज़ार रुपये तक इन्वेस्टमेंट करके थोड़ा सा खुद का स्टडी करके भी चल सकते हैं। मुझे लगता है यहाँ पे एक ज़बरदस्त तरीके से आपको गेन भी मिल सकता है और ज़बरदस्त तरीके से Multibagger रिटर्न भी आप कमा सकते हैं फ्रेंड्स। क्यों नहीं कमाएंगे? यहाँ पे डेट फ्री कंपनी है और प्रमोटर इतना बड़ा ग्रुप है, उसी के साथ में यहाँ पे करंट वैल्यू बुक वैल्यू के नीचे चल रहा है और सारे पैरामीटर सुपर है। यहाँ पे प्रमोटर प्लेस भी देखिए, ठीक है। तो इस हिसाब से मुझे लगता है एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, लेकिन किसी भी स्टॉक में आप पोजीशन बना रहे हैं, आपका खुद का एनालिसिस ज़रूर कर लीजिए, उसी बेसिस पे पोजीशन बनाइए, नहीं तो अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए। अगर हम आरएसआई के बारे में बात करेंगे, आरएसआई का लेवल बिल्कुल फोर्टी के पास में चल रहा है। और दूसरी बात करेंगे तो जो यहाँ पे वॉल्यूम देखिए, अभी और बिल्कुल वॉल्यूम ही नहीं है। यहाँ पे जो मार्केट में करेक्शन पे ये जो स्टॉक करेक्ट करेक्ट कर रहा है अभी, बिल्कुल वॉल्यूम भी यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे बिल्कुल एक तेज़ी यहाँ पे रिवर्सल आएगा, एक ज़बरदस्त तरीके से तेज़ी आएगा। हो सकता है एक हफ्ते, हो सकता है एक महीना, हो सकता है दो महीना, किसी भी टाइम पे जब तेज़ी आएगा ना, देखिए यहाँ पे जब जब तेज़ी आया ना तो कितना दिन में अपना target अचीव कराता है, देखिए एक एक महीने में वो target अचीव करा देगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे सीधा सीधा एक ट्वेंटी सिक्स डेज में target अचीव किया। तो ऐसा ही है, जिस टाइम पे तेज़ी आएगा एक दो महीने में अपना एटी परसेंट का गेन भी देखने को मिल सकता है। लेकिन किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाना है, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए। और ये आज ये स्मॉल कैप कंपनी, तो इसमें आपका थोड़ा सा छोटा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, up to one percent two percent तक इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं आपका पोर्टफोलियो के हिसाब से। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो लिंक सॉरी डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर मिल जाएगा, वो नंबर पे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं और मेरे साथ में कॉल पे भी बात कर सकते हैं। उसके साथ में अगर आप stock market में न्यू है, कुछ सीखना चाहते हैं, यहाँ पे प्लेलिस्ट जरूर विजिट कीजिए। आपके लिए अलग अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, सारे प्लेलिस्ट वॉच करके काफ़ी सारी चीज़ आप फ्रीली सीख सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।